बाज पक्षी जिसे हम इगल या शाहीन भी कहते हैं, जिस उम्र में बाकी परिंदों के बच्चे चिच्याना सीखते हैं, उस उम्र में एक मादा बाज अपने चूजे को पंजे में दबोच कर सबसे उचा उड़ जाती हैं, पक्षियों की दुनिया में ऐसी कठीन और सक्त ट मादा बाज साथ से नौ मिनिट का समय लेती हैं, यहां से शुरू होती है उस नन्ने चूजे की कठीन परिक्षा, उसे अब यहां बताए जाएगा कि तू किसलिए पैदा हुआ है, तेरी दुनिया क्या है, तेरी उचाई क्या है, तेरा धर्म बहुत उचा है, और फिर माद बाज उसे अपने बंजो से छोड़ देती है, धर्ती की और उपर से नीचे आते वक्त लगबग दो किलो मिटर उस चूजे को आभास ही नहीं होता कि उसके साथ क्या हो रहा है, साथ किलो मिटर के अंतराल के आने के बाद उस चूजे के पंक जो कंजाइम से जकड़े होते ह वह खुलने लगते हैं, लगबग नौ किलो मिटर आने के बाद उसके पंक पूरे खुल जाते हैं, यह जीवन का पहला दोर होता है, जब बाज का बच्चा अपने पंक फड़फडाता है, अब धर्ती से वह लगबग तीन हजार मिटर दूर है, लेकिन अभी वह उड़ना अब धर्ती के बिलकुल करीब आजाता है, जहां से वह देख सकता है अपने इलाके को, अब उसकी दूरी धर्ती से महज 700-800 मिटर होती है, लेकिन उसके पंक अभी अतने मजबूत नहीं हुए है, कि वह उड़ सके, धर्ती से लगबग 400-500 मिटर दूरी पर उसे अब लगता है, कि ये उसके जीवन की शायद अंतिम यात्रा है, फिर अचानक से एक पंजा उसे आकर अपनी गिरफ मिलेता है, और अपने पंखों के दर्म्यान समा लेता है, ये पंजा उसकी मा का होता है, जो ठीक उसके ऊपर चिपक कर उड़ रही होती है, और उसकी ये ट्रेनिंग निरंतर चलती रहती है, जब तक कि वह उड़ना नहीं सिख जाता है, ये ट्रेनिंग एक कमांडो की तरह होती है, तब जाकर दुनिया को एक बाज मिलता है, जो अपने से दस गुना अधिक वजनी प्राणी का भी शिकार करता है, इंदी में एक कहवत है, बाज के बच्चे मुंडेरों पर नहीं उड़ते, बेशक अपने बच्चों को अपने से चिपका कर रखे, पर उन्हें दुनिया की मुश्किलों से रुबरु कराईए, उन्हें लड़ना सिखाईए, बिना अवश्यक्ता के भी संघर्ष करना सिखाईए, वर्तमान समय की अनंत सुख सुवि परिवार के बेहिसाब लाड़ प्यार ने मिलकर अपने बच्चों को ब्राइलर मूर्गे जैसा बना दिया है, जिसके पास मजबूर टंगडी तो है, पर चल नहीं सकता, वजंदार पंख तो है, पर उड़ नहीं सकता, क्योंकि गमले के पौधे और जमीन के पौधे में ब अभी बैठने दे, जब गर्मी में रहना सिख जाए, दाड़े की चावी तबी दे, जब कहीं किलोमेटर पैदल चलने से हिचके चाते नहों, दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राई है, निचे कमेंट करके जरू बताएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा